Hello friends and welcome to my channel. जो आप ये गुलाब का पौधा देख रहे हैं, इसकी पत्तियों की जो टिप्स हैं वो पूरी सूख रही हैं, जैसे आप देख सकते हो। और पत्तियों का की जो जान भी है वो बिल्कुल पेपर के नुमा हो चुकी है। अगर थोड़ा सा भी दबाएंगे तो ये टूट के बिखर जाएगी। और जो हम इसके ऊपर फर्टिलाइज़र डालेंगे वो पूरी तरीके से ऑर्गेनिक रहेंगे और बहुत ही आसानी तरीके से आपके घर में भी अवेलेबल रहेंगे। और ये देखिए, ये मैंने इसके ऊपर ट्रीटमेंट ऑलरेडी किया हुआ हूँ और इस प्लांट के ऊपर ट्रीटमेंट दोबारा करके आपको दिखाऊंगा। इसकी पत्तियां देखिए आप कितने तरीके से लश ग्रीन हो चुकी हैं और बहुत अच्छा क्लोरोफिल भी हो रहा है इनमें और नई बर्ड्स भी आ रही हैं। तो दोस्तों, जो मैं प्लांट का ट्रीटमेंट बताऊंगा आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। छोटा सा वीडियो है, ज़्यादा बड़ा नहीं है, और अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, इस तरीके से ये पेपर नुमा हो जाती हैं जो कि अब रिकवर कर रही हैं, क्योंकि इसके अंदर जो कैल्शियम की कमी हो जाती है, मैग्नीशियम की कमी हो जाती है, सीज़न चेंज होता है, हम पॉट की जो मिट्टी होती है उसको चेंज नहीं करते हैं और उसी की वजह से calcium, magnesium, iron, potassium, sulphur और कई सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी पड़ जाती है। तो इसको पूरा करने के लिए मैंने घर की कुछ चीज़ें लिया हूँ। ये है दूध, ये आप गाय या भैंस का दोनों का कोई सा भी दूध ले सकते हैं। एक कप दूध लीजिए आप और इसको दो लीटर के पानी में कैन में डाल दीजिए। दोस्तों, जो मैं रेमेडी आपको ये बताया हूँ ये आपके घर में बड़ी आसानी से मिल जाएगी। दूध और दूसरा है गुड़, ये दोनों ही चीज़ें आपके घर में बहुत आराम से मिल जाएंगी और इसके अंदर इतने फ़ायदे हैं कि ये किसी को भी नहीं मालूम है। दूध में लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया होता है और ये जब किसी फंगस, जो ख़राब फंगस होती है, उसके कांटेक्ट में आता है तो वो फंगस को ख़त्म कर देता है, उसको खा जाता है। इसलिए दूध बहुत अहम होता है और इसको आप स्प्रे भी कर सकते हैं। अब दूसरा हमने इंग्रेडिएंट ले लिया है गुड़ का पानी। जो गुड़ का पानी मैंने आपको बता रहा हूँ, ये गुड़ का पानी आपको थोड़ा सा लेना है, करीब पाँच ग्राम का गुड़ लेना है और गुड़ को घोल लेना है अच्छी तरीके से और उसके अंदर डाल लेना है। गुड़ के अंदर काफ़ी सारी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं और रिच सोर्स होता है मैग्नीशियम, पोटेशियम, आयरन, सल्फ़र। गुड़ का जो पानी होता है वो आपके सॉइल के अंदर उसका पीएच को हाई करता है, जिसकी वजह फ्लावरिंग आने में बहुत मदद होती है। इसके अंदर सल्फ़र होता है, जो पत्तियां होती हैं जो बारीक होने लग जाती हैं और पेपर के समान होने लग जाती हैं, तो वो उसको उससे बचाता है और कड़ी ठंड से भी बचाने बचाता है। इसके अंदर एक एजोबैक्टर बैक्टीरिया जो होता है नाइट्रोजन को फिक्स करता है, वो बैक्टीरिया को ग्रो करने में मदद करता है ये गुड़ का पानी। अब ये दोनों को, गुड़ को पानी और दूध को हमने मिक्स कर लिया है प्रॉपर तरीके से। अब इसको हमें स्प्रे करना है। अब जो सॉल्यूशन हमने बना लिया है ये बहुत ही अच्छा पेस्टिसाइड हो जाएगा, साथ ही साथ एंटी फंगल रहेगा।
और तो और इसके साथ जितने भी कैल्शियम, मैग्नीशियम और काफ़ी सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, सल्फ़र, आयरन, पोटेशियम हैं, ये सब इसकी मात्रा को बढ़ाएँगे। इसको प्रॉपर तरीके से आपको पूरे ब्रांचेस के ऊपर अच्छी तरीके से स्प्रे कर देना है और हफ्ते में तीन बार स्प्रे करना है आपको। एक दिन छोड़ छोड़ कर आप स्प्रे करिएगा, क्योंकि ये पूरी तरीके से ऑर्गेनिक है, इसके ऊपर कोई भी दिक्कत नहीं होएगी। दूसरी आपको ये ध्यान रखना है कि आप इस पौधों के ऊपर जब स्प्रे करें तो नेक्स्ट डे अच्छी तरीके से इसके ऊपर पानी डालें और अच्छी तरीके से पत्तियों को शॉवर करें। क्लियरली आपके सामने ये रिज़ल्ट दिख रहा है। ये देखिए नई पत्तियां आ रही हैं और कितनी हेल्दी पत्तियां आ रही हैं। सिर्फ इसका रीज़न यही है कि जो कैल्शियम, मैग्नीशियम, आयरन और पोटेशियम इसके अंदर जो गया है और वही जो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन को फिक्स कर रहा है, इसके अंदर के जो बैक्टीरिया हैं वो इसको नाइट्रोजन फिक्स करने में प्रॉपर हेल्प कर रहे हैं कि ताकि इसके अच्छी तरीके से ग्रोथ हो जाए। उसके बाद जो बचा हुआ पानी है वो आपको इस तरीके से प्लांट के ऊपर डाल देना है कि ताकि जो सॉइल है वो सॉइल के अंदर में भी अच्छी तरीके से फंगिसाइड हो जाए और न्यूट्रिशन इसको प्रॉपर तरीके से मिल जाए। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।